असलाम अलेकों रह्मतुलाइब बरकातु आज Language Cert का जो test 2 है उसका paper जो 2 है उसके जो questions part 1 में आए हैं वो कौन से हैं उनके बारे में बात करेंगे उनके answer कैसे देने हैं इसके बारे में बात करते हैं सबसे पहले यह देखें जी यहां वही तीन common questions वह लिखे हुए हैं लेकिन इनके अलावा भी पूछे जा सकते हैं पांच पूछ ले दस पूछ ले यह depend करता है आपके examiner पर date minute का उसके पास time है उस date minute में वो जितना चाहे पूछ सकता है उसके mood pigment करता है किस तरह की बात वो पूछ सकता है तो आपने सिर्फ यही नहीं रटके चले जाना कि यह मैं answer दूँगा तो पास हो जाओंगा जुरूरी नहीं ऐसे ही हो हो भी सकते हैं आप हो जाएं तो chances होते हैं चले questions की बात करते हैं जो पहला question है हमारे पास part one का वो है what do you do in the morning आप सुबा के वक्त क्या करते हैं तो सुबा के वक्त बहुत सारी चीज़ें हो सकते हैं जो आप करते हैं for example आप कह सकते हैं I do exercise in the morning I read newspaper in the morning I go for walk in the morning I read my prayer in the morning I recite holy quran in the morning बहुत सारे answers हैं जो आपको असान लगता हैं उनमें से कोई भी answer आप दे लें तो आपका जवाब ठीक होगा इससे आगे जी what's your favorite color कोई भी favorite color बता दें black is my favorite color white is my favorite color जो भी आप बताना चाहें इससे एकला question है when do you watch TV when do you watch TV के आप TV कब देखते हैं तो आप कोई भी time क्या कि जब आप इस तरह को बताएं कि answer I watch TV in afternoon जा I watch TV at evening मैं evening में देखता हूँ तो जब यह आप answer देंगे तो साथ में वो answer के साथ एक और स्वाल आ जाता है कि why do you watch TV at night आप रात को क्यों देखते हैं तो वह answer यह हो सकता है I watch TV at night because that time I am free कि उस वक्ती मैं free होता हूँ because I go to office and at night I am free that's why I watch TV at night तो यह इस तरह से answer देना है क्योंकि examiner आपको check कर रहा होता है कि आपने रटे रटाए एक एक जुमला तो नहीं याद किया हूँ तो अगर आपने एक एक जुमला याद किया हूँ तो आप भच सकते है इस एकला question है What do you do at weekend? Weekend मतलब week का end जो होता है वो hafta और इतवार के दिन होता है तो आप उसमें क्या करते हैं आप यह कह सकते है Go to the cinema At weekend मैं cinema जाता हूँ I play cricket with my friends At weekend मैं cricket कहलता हूँ या आप यह कह सकते है Go shopping with my wife At weekend Weekend मैं मैं अपनी बीवी के साथ shopping करने जाता हूँ इस एकला question है What's your job? आपकी job क्या है? आपकी job है आपसे professional पूछ रहा है तो आप यह कह सकते हैं कि I am a businessman अगर आप businessman है तो अगर आपकी job है teacher तो आप कह सकते हैं I am a teacher अगर आप typist हैं आप shop पे काम करते हैं तो आप है मैं shopkeeper अगर आप salesman है तो आप है salesman है तो आप है salesman है शौप और इससे आगे वो आपसे question connect कर सकता है What do you sell? आप क्या बेचते हैं? आप बहुत सरी चीज़ें करयाने की दुकान है I sell grocery मैं grocery बेचता हूँ अगर shoes किया तो I sell shoes अगर कपड़े है तो I sell cloths वो कोई भी हो सकता है तो आप उस तरह से answer नहींगे How do you travel to places? यह अगला question है के मुख्लिब जगों पे आप travel कैसे करते हैं आप travel करने के कही तरीके होते हैं आप गाड़ी पे करते हैं I travel by my motorcycle मैं अपनी motorcycle पे travel करता हूँ इस अगला question है What weather do you like? आपको कौन सा मुख्लिब पसांद है? मुख्लिब बहुत सारे हैं लेकिन अमूमन जो है 4 मुख्लिब बता है I like autumn, I like winter, I like summer यह इन में से कोई आप बता दें तो इन में से ही बताएं तो पेटर है अब यह भी कह सकते है I like rainy weather I like cloudy weather मैं cloud बादल बने हो यह rainy weather जिसमें बारश हो रही हो कोई भी आप इन में से बता सकते है और इसके साथ वो वाई जरूर पुशे का Why do you like it? For example, why do you like cloudy weather? आपको cloudy weather के पसाद है तो आप कह सकते है Because it looks romantic यह romantic लगता है इसलिह मुझे पसाद है That's why I like it इसलिए लग क्वेस्टन है What restaurants do you like? कौन से restaurants आपको पसाद है? यह कौन सा restaurant आपको पसाद है? तो कोई भी restaurant का नाम ले सकते हैं I like paradise restaurant I like mecca restaurant इनमें से कोई भी रवायत बगारा जो भी आपके नजदीक हैं जो भी आप बताना चाहरे हैं जिनका आपको नाम आता है वो बता दे और इसमें वो why इसमें बचाएगा why Why do you like this restaurant? आपको यह restaurant क्यों पसाद है? तो आप कह सकते है Because it has tasty food इसका जो food है वो अच्छा है याप यह कह सकते है Because it has nice staff इसका जो staff है वो बड़ा अच्छा है इस एकला question है Tell me about someone in your family आपकी जो family में है कोई एक उसके बारे में मुझे बताएं अब आपकी family में आपकी माँ है बाप है बाई है तो उसके बारे में बताना है आपने वो आपको देख रहा है कि आपको किसी के बारे में मालूमात देनी आती है या नहीं तो आप कह सकते है I have an elder brother He is very honest He is shopkeeper He is doing his business For five years और जीतने भी आप यह कह सकते हैं He is married He has children इस तरह से आपने तीन-चार लाइने बोलनी है तो यह काफी हो जाएगा इससे अगला question हो यह last question है second paper का How often do you go out with friends? आप अपने दोस्तों के साथ कब कबार जाते हैं? How often होता है कब कबार? हफते में कितनी दफा महीने में कब कब जाते हैं आप How often do you go out with friends? I go out with my friends every weekend हार weekend में मैं जाता हूँ ठीक है once in a month कह सकते हैं कोई भी आप time बता सकते हैं तो बोग पूछ सकते हैं जी why तो आप के because I like to enjoy with my friends that's why I like to go every weekend with my friends तो यह second paper जो दिया हुआ इनोंने example की तोर पर उसमें कुछ सवालात है जो मैंने आपको बता दिया इन्शाला next part जो है second part उसमें situations कैसे करने है role plays कैसे करने है A1 वालों के लिए उन पे मैं वीडियो बनाऊँगा फिर हमारा अगली बारी होगी A2 पे A2 पे कुछ वीडियोस बनेंगी फिर B1 फिर B2 C1, C2 सब पे बनेंगी इसमें writing, listening हर चीज इन्शाला मैं कोशिश करूँगा कि आपको सिखाऊं जितना भी language search के बारे में मैं जानता हूँ वो आपको सिखाऊं क्योंकि मुझे पता है अभी language search market में नहीं आया और YouTube पे आपको इसके lectures नहीं मिलेंगे इसलिए मेरी कोशिश है कि जो कुछ में जानालिज है वो जो language search करना चाहरे है उनके लिए मैं सारा जितना हो सकता है वो deliver करूँ तो मुझे अमीद है आज की questions के आपको समझ आगी होगी इंशाला नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी अगर कोई question हो कोई बात हो आप कर सकते हैं अगर आप मेरा number use करना चाहरे हैं तो WhatsApp में मुझे सिर्फ message किया करें calls ना किया करें ताके मैं जब भी free हूँ तो मैं आपको message कर जबाब दे दू काल से परहेज करें इंशाला अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी अलाहाफरेज